आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। हमें अपने डाइट में आंवला को हर दिन रखना चाहिए, इससे हमारी सेहत बहुत अच्छी रहती है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ amla candy की बहुत ही आसान और tasty recipe. इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे 250 ग्राम आंवला ली हूँ और आंवला को अच्छे से धो करके ले ली हूँ। अच्छी क्वालिटी का आंवला ले, जैसे इसमें कोई दाग वगैरह नहीं हो। आंवला में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। ये हमारे आँखों की रोशनी को बढ़ाता है, बालों के झड़ना को कम करता है और साथ ही साथ हमारे इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। सबसे पहले आंवला को हमें स्टीम करना है, तो इसके लिए मैं स्ट्रेमर में पानी गर्म करने रखी थी। उसके बाद हम लोग इस तरह से स्ट्रेनर रख देंगे, उसके ऊपर में रख देंगे आंवला। आंवला को हमें पंद्रह मिनट तक स्टीम कर लेना है या फिर तब तक स्टीम करें जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए मैं सारा आंवला को रख दी हूँ। अब इसको कवर करके छोड़ देंगे पंद्रह मिनट तक। तो जब तक आंवला स्टीम हो रहा है तब तक हम लोग ट्रे को ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। आप यहाँ पे घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी ट्रे में हम लोग amla candy को जमाएंगे। तो इस तरह से चारों तरफ से अच्छे से मैं ऑयल से ग्रीस कर ली हूँ। पंद्रह मिनट बाद आंवला को इस तरह से चेक करेंगे और आप देख सकते हैं ये काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं और क्रैक्स भी आ गए हैं। आंवला जैसे ही सॉफ्ट होगी आपको पता चल जाएगा क्योंकि इसमें क्रैक्स इस तरह से आ जाएंगे। आंवला को अच्छे से ठंडा करके मैं ले ली हूँ। अब हम लोग इसका जो सीड है उसको इस तरह से निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसे निकालना बहुत आसान है, आसानी से हम लोग इसको इस तरह से निकाल लेंगे। जैसे ही आंवला अच्छे से सॉफ्ट होंगे उनका सीड्स को निकालना बहुत ईजी है। इसी तरह से सारे सीड्स को हम लोग निकाल लेंगे। सारे सीड्स को निकाल लेने के बाद अब हम लोग इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैं सीड्स को रिमूव कर ली हूँ। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और सारा आंवला को इसमें डाल देंगे। हमें इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेनी है। इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक। अदरक को इस तरह से घीस करके डालेंगे ताकि ये अच्छे से पेस्ट हो जाए। अब इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, ऐसे ही हम लोग इसको पीस लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से पेस्ट हो गया। अब हम लोग इसको पकाने के प्रोसेस में जाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे एक कढ़ाई ली हूँ। कढ़ाई में सारा आंवला का पेस्ट को निकाल लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको गैस में चढ़ाएंगे। तो ये देखिए सारा पेस्ट को मैं निकाल ली हूँ। अब हम लोग इसमें डाल देंगे एक कप चीनी। तो मैं यहाँ पे 250 ग्राम आंवला ली थी, जिसमें मैं 200 ग्राम के करीब चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। चीनी को डालने के बाद अब इसको गैस में चढ़ाएंगे और इसको इस तरह से मिक्स करते हुए हम लोग पकाएंगे। गैस का फ्लेम को मीडियम रखेंगे और चीनी जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम लोग गैस का फ्लेम को लो कर देंगे। तो ये देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के लिए। मैं यहाँ पे तकरीबन आधा छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ, जो हम लोग नॉर्मल नमक यूज़ करते हैं, और साथ ही डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच काला नमक। इन दोनों नमक को डाल के अच्छे से मिक्स करके हमें पका लेना है आंवला को। आंवला को इस तरह से मिक्स करते हुए तकरीबन सात से आठ मिनट पकाना है। जैसे जैसे ये पकता जाएगा आप देखेंगे कि इसका स्मूथ कंसिस्टेंसी आती रहेगी और इसका कलर भी हल्का बहुत चेंज होता रहेगा।
तो ये देखिए, बहुत हद तक कलर चेंज हो गया है और इसका पेस्ट भी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अब मैं यहाँ पे ली हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसमें डाल देंगे तकरीबन एक से दो चम्मच पानी। इसका हमें एक गाढ़ा पेस्ट बना लेना है। अब हम लोग कॉर्नफ्लोर को अच्छे से पानी के साथ मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा आंवला का जो ये पेस्ट है उसमें डाल के इसको मिक्स करते रहेंगे। तो तकरीबन एक चम्मच मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का पानी डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तुरंत इसको मिक्स करते रहें, नहीं तो ये गुठली बन सकती है। तो इस तरह से डाल के हम लोग मिक्स करते रहेंगे। तो ये देखिए, मैं अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूँ। अब जितना बचा है उसको भी डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। इस तरह से मिक्स करते हुए कॉर्नफ्लोर को भी हमें दो से तीन मिनट पका लेना है। जैसे ही कॉर्नफ्लोर डालेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ी होने लगेगी और जैसे ही कॉर्नफ्लोर पक जाए तब हम लोग इसमें डाल देंगे घी। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच घी डाल रही हूँ। आप अब यहाँ पे ज़्यादा भी घी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। सबसे पहले एक चम्मच घी डाल के मिक्स करेंगे और जब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा तब हम लोग और एक चम्मच घी को डाल के इसको मिक्स करेंगे। वैसे तो यहाँ पे अभी आधा कप घी डालने से भी एब्जॉर्ब कर लेगी, लेकिन हमें इतना घी नहीं डालनी है अभी। मैं यहाँ पे दो ही चम्मच घी डाल के इसको अच्छे से मिक्स की हूँ। तो इसकी कंसिस्टेंसी जो है इसको चेक करने के लिए एक प्लेट लेंगे और इसमें थोड़ा सा ये आंवला का जो जेली है इसमें रखेंगे और इसको इस तरह से उल्टा करेंगे। अगर ये बिल्कुल भी स्प्रेड नहीं हो रहा है मतलब हम लोग का जो जेली है वो बन के तैयार है। अब गैस का फ्लेम को बंद करेंगे और जो केक टिन हमने ग्रीस करके रखी थी उस केक टिन में हम लोग इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारा जेली को डालने के बाद स्पैचुला की मदद से इसको हम लोग स्प्रेड करेंगे इवनली। तो ये देखिए, मैं इसको अच्छे से स्प्रेड कर ले रही हूँ चारों तरफ़ से। हमें आंवला को इस तरह से स्प्रेड करके तकरीबन छोड़ देना है दो घंटा के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और ये ठंडा हो जाने के बाद अच्छे से सेट भी हो जाएगी। तो इसको छोड़ देते हैं दो घंटा के लिए। दो घंटा बाद हम लोग इसको देखेंगे कि ये अच्छे से सेट हो गई है। ये देखिए, हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग रही है। एक नाइफ़ की मदद से हमें चारों तरफ़ से पहले स्क्रैच कर लेना है इसका एजेस को। एजेस को इस तरह से स्क्रैच कर लेने के बाद हम लोग इसमें पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहे तो बाद में भी इसको पीस कर सकते हैं। पीसेस में कट कर लेने के बाद अब हम लोग सारा आंवला को इस तरह से डिमोल्ड करेंगे। तो इसको इस तरह से पलटेंगे। ये देखिए, हम लोग का जो आंवला जली है वो बहुत आसानी से निकल आई है। इसमें हमने जो कट लगाया था उसका लाइन है, तो उसी लाइन में हम नाइफ़ को दोबारा से इस तरह से चला लेते हैं। उसके बाद हम लोग इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, बहुत सॉफ्ट बनी है ये और ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप एक बार ज़रूर से इसे बनाएं, ये आपको बहुत पसंद भी आएगी। तो ये देखिए, इस तरह से हम सारा आंवला जेली को इस तरह से कट लगा लेंगे। कट लगा लेने के बाद अब हम लोग इसको चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में, जिस यहाँ पे हम लोग फाइनल प्रोसेस करेंगे। तो ये देखिए, ये कितना सॉफ्ट है, आप देख के समझ सकते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में मैं यहाँ पे ले ली हूँ पिसी हुई चीनी। आप चाहे तो जो भूरा मिलता है मार्केट में उसको भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पिसी हुई चीनी के ऊपर amla candy को इस तरह से कोट कर ले रही हूँ।
आप चाहे तो इस प्रोसेस को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से चीनी पिसी हुई लगा रहने से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है और साथ ही साथ दिखने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इसी तरह से सारा amla candy में हम लोग sugar पाउडर को कोट कर लेंगे और ये हम लोग का रेडी हो गया amla candy. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।